मन्च पर विराजमान, बिटी सी के चीप, स्रिमान, हागरमा, मोहिलरी, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, जनप्रिय नेता, स्रिमान सर्बानंजी सोनवाल, केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, डोनर के मंत्री, दाक्टर जितेंद्र सींजी, बिटी सी के डेपुटी चीप, स्रिमान खंपाजी, स्रिमान हिमन्ता विश्वा शर्मा जी, सांसर स्रिमान विश्वजीत दाइमरी जी, और विशाल संख्या में पदारे हुए, मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, बाईनी सिंबो फूंगाहाम, बडो लेंडवाव थानाई, गाशे बो बिदा फंबाई आरो बीब, बिना नावां बैखोलो, खुलो मबाई, आचा खालावां नम्ता मन्हा बैबो मुझा, मैं सबसे पहले आप सब की ख्षमा मांगता हूँ, क्योंकि मुझे आने में विलम हुआ, मैं सिक्किम में था, लेकिन महां से निकलने में देर हो गई, और उसके कारण आपको काफी इंतजार करना पड़ा, मैं इसके लिए आप सब की ख्षमा चाहता हूँ, कि मुझे इतनी देरी नहीं हुई है, कि जिसके कारण अब आपको विकास के लिए इंतजार करना पड़े, उतनी देर नहीं हुई है, अब आपको अपने हकों के लिए कोई लडाई लडनी पड़े, मैं आया हूँ, आपके साथ कंदे से कंदहा मिला करके, यहां के लोगों की भलाई करने के लिए, मैं आया हूँ, आपके बीच में, आपके पास जो शक्ती है सामर्त है, आपके पास जो सपने हैं, आप जो नवजवान हैं, उन शब्त को एक अवसर मिलें, और वो विकास की नई उचाईयों को पार करें, आपके सपनों को संजोगने के लिए मैं अपने आपको जोडने के लिए आया। भाईयों बहनों, आज मैं आपके बीच में, ऐसे समय आया हूँ, जब यहां पर एक्ता का सदभावना का एक नया माहोल पैदा हुआ है। यहां के राजनीति गुडवी, अपने बाद विवादों को पीछे रख करके, इस धर्ती के विकास के लिए, यहां के लोगों की भलाई के लिए, सब एक साथ आ रहे। और मैं इसके लिए, यहां के नित्रुत्व को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ। और जो लोग जूड रहे हैं, उनका मैं चहे दिल से स्वागत करता हूँ, सम्मान करता हूँ। कुछ दिन पहले, अग्रमा जी, कमपा जी, मेरे निवास्थान पर आये थे, दिल खोल करके बाते हुई थी। मुझे उनसे मिलकर कि यहां की समस्याओं को समझने का अवसर मिला था। और तभी तो आज उन्होंने कहा कि मोदी जी जो देना है ने दिल खोल करके देना। क्योंकि बाते भी तो दिल खोल करके हुई थी। मैं आपको विश्वाद दलाता हूँ। अब इस दिल में आप ही समा गए हैं। और इसलिए इसलिए यह दिल भी खुल चुका है हाथ भी खुल चुके हैं। बारा बारा पंद्रा पंद्रा साल से जो वादे आपको किये गए थे उन वादों का भी निप्टारा नहीं हुआ। मैं यह तो मान सकता हूँ। कुछ समय लग सकता है। लेकिन आप हर बार वादे करें। और फिर वादों को भुला दें। फिर नए वादे करें। तब जाकरके यह गुस्सा प्रगट होने लगता है। यह आपके साथ जो बादा खिलापी हुई है ने उससे गुस्से का यह दर्शन है। यह आपकी नाराजगी का प्रदर्शन है कि आपके साथ कैसा दोखा किया गया। और इसलिए मेरे भाईयों बेहनों मैं आपको इतना ही कहने आया हूं कि जो बात मैं कर रहा हूं इसको पूरा करने के लिए जी जान से जुर जाता हूं जी जान से खब जाता हूं महरान हूं एक पार्टी जिसने यहां पंदरा साल राज किया। यह आसाम प्रदेश जिसने दस साल के देश को प्रधान मंत्री दिया। पंदरा साल कंग्रेस ने लगातार सरकार चलाई वैसे तो पिछले साट साल से वही सरकारे चलाते रहें। लेकिन अगर पंदरा साल उनकी सरकार दस साल असाम के ही प्रधान मंत्री। मैं तो सोच रहा था कि आसाम में कोई समस्या हो ही नहीं सकती है। आसाम में कोई प्रब्लम हो ही नहीं सकता है। आसाम में कोई सवाल हो ही नहीं सकता है क्योंकि दस साल यहां से प्रधान मंत्री रहे हो। 15 साल लगातार एक मुख्यमंतरी सरकार चला रहे हो पिर तो समस्या का समाधार हो गया होना चाहिए लेकिन जिन्नों ने अपने काम का हिसाब देना चाहिए वो सवाल पूछ रहे हैं तो आपने 15 साल किया क्या दस साल प्रधानमत्रीनीए क्या किया और इसलिए भाईए भेना जो पंदरा साल तक कुछ कर नहीं पाए दस साल जिस प्रदेश ने प्रदान मंत्री दिया उस प्रदेश को आज अपनी समस्याओं की गिंती करनी पड़े यह अपना खुद का ही विफलता का वो दस्तावेज हैं और कुछ नहीं है यह खुद को स्विकार करना पड़ रहा है कि उन्होंने प्रदान मंत्री उनका अपना असाम का प्रदान मंत्री यहीं से चुन करके मनमुन सिंग्जी को भेजाता और फिर भी इतनी बड़ी लंबी लीष्ट है आपकी काम बाकी रहे भाईयों बहनों कि वह 15 साल में कुछ नहीं कर पाए और मुझसे अफिक्षा करते एक का महिने में मैं सब करता है कि मुझे बताइए भाईया यह मेरे साथ नय हो रहा है क्या नय हो रहा है क्या यह आरोप इमांदारी है क्या यह आरोप जूटे हैं नहीं है यह आप लोगों को गलत पहमी करने के लिए हैं नहीं है आप लोगों को गुम्रह करने के लिए हैं ले लेकिन मेरा आप पर वरोसा हैं आप गुम्रा होने वाले नहीं है आप ने उनके 15 साल देख लिए आपने हमारे 15 महने देख लिए एक-एक मिनिट देश की भलाई के लिए हम काम कर रहे हैं यहाँ पर मेरे सामने कुछ बाते कुछ समय पहले रखी थी आज मैं बड़े संतोष के साथ कहना चाहता हूं कि असम के कारवी मिक्री ट्राइब को मैदानी इलाके में सिड्डूल ट्राइब के रुप में और आसाम के बोडो काचारी ट्राइब को ट्राइब अंगलोंग और एंसी हिल आटोनोमल्स काउंसेल के इलाकों में सिड्डूल ट्राइब के रुप में गोशिक किये जाने का मुद्दा काफी समय से लंबित है अब दोनों ही मसलों की रजिस्टार सेंट्रल ओफ इंडिया और नेशनल कमिशन अप्सिड्यू का ट्राइब्स द्वारा सिफारिस कर दी गई है आने वाले कुछ समय में ये मामला कैबिनेट में अप्रू हो जाएगा और उसके बाद पार्लामेंट में जाकर के इसको पारिद किया जाएगा कई वर्षों से आपकी ये समस्या थी कि मुझे बताइए समाधान निकल रहा एक नहीं निकल रहा है कि निकल रहा है कि नहीं निकल रहे इस भाईयों भैनो मुझे जब आपके नेता ने आकर के कहा कि मोदी जी और सबस्या लंबे अर्शन ये लटकी पड़ी है कि आप कुछ कीजिए और मुझे वह कह रहे थे कि आप आईए मैंने का पहले करके आओंगा बात में आओंगा भाई भेनों इस खेत्र के छात्रों को उच्च गुडवत्ता की तक्निकी शिक्षा परियाप्त अपसर उप्रब्द करवाने के उद्देश से और इस प्रकार इंडुस्टिनलाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए Central Institute of Technology कोकराजार को एक वर्ष की अवधी में दिम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जाद दिया जाएगा इस कार्य से यूनिवर्सिटी को और अधीक अकेडेमिक तदा अट्रेटिव आटोनमी प्राप्त होगी मेरे सामने एक मसला आया था एरपोर्ट का बहुत पहले एक एरपोर्ट सेना के साथ मिलकर के काम कर रहा था फिर वो सब बंदों गया अब राज सरकार जमीन ने दे रही है मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूं जैसा ही जमीन का मसला पूरा हो जाएगा रुपसी एरपोर्ट को भारती ये भायू सेना और आम जनता के लिए सयुक्तों के लिए विक्सित किया जाएगा भायो बहनो कंचन गंगा एक्स्प्रेस ट्रेइन के रूट को बराक वेली में सीच शिल्चर तक विस्तार किया जाएगा और मैं आने वाले दिनों में बहुत ही जल्द उस ट्रेइन को आरम भी करने जा रहा हूं एक और कठिनाई बताई कि हमारे लिए बजेट में इतना आवंटन होता है लेकिन पता नहीं कहां जाता है कहां जाता है आपको मालूम है कहां जाता है पैसा कहां जाता है कहां जाता है कहां जाता है कहां जाता है यह बंद होना चाहिए नहीं होना चाहिए जनता की पाई पाई जनता के पाद जानी चाहिए नहीं जानी चाहिए भाईयों भनों जो आप तक लूटा गया है अब लूटने का अवसर नहीं मिल रहा है इसलिए ये लोग हम पर परेशान है दिल्ली आजकल हिसाम मांगता है पहले दिल्ली में एक डॉनर मिनिस्ट्री बनी थी अटल जी के समय शुरू हुआ नौर्थ इसके विकास के लिए एक विशेस मंत्राले बना गया बाद में अटल जी की सरकार तो चली गई बाद में इनकी सरकार बनी वो सरकार में क्या-क्या होता था क्या क्या होता है सब आपको मालूम है कि हमने अब डॉनर मिनिस्ट्री को एक ऐसा काम दिया है कि जिसके कारण यहां कुछ नेता लोग बड़े परिशान है पहले क्या होता था कि यहां के लोगों को दिल्ली जाना पड़ता था डोनर मिनिस्ट्री कहां है वो खोजना पड़ता था, सामान ने मान भी तो कभी वहां जा नहीं सकता था, शिकायत कोई पहुचा नहीं है तो पहुच नहीं सकते थी, क्या चल रहां आए, क्या सच है, क्या जूट है, पता तक नहीं चलता था, रुपिये तो आते थे लेकिन धर्ती पर कुछ नजर नहीं आता था और राजीव गाजी सही कहते थे वो कहते थे कि दिल्ली से एक रुपिया निकलता है गाउं में जाते जाते 15 पैसे हो जाता है यह रुपिया कौन सा पंजा गिस्ता था भाई यह रुपिये का 15 पैसा कैसे हो जाता था और इसलिए हमने ताय किया कि डॉनर मिनिस्ट्री उसके अपसार महिने में एक बार नौर्द इसके उस राज्य में जाएंगे पूरा सची वाले दिल्ली से गोहाटी जाएगा नौर्थ इसके और राज्यों में जाएगा एक दिन दो दिन पुरा समय वहां बैठेंगे सरकार ने पैसे दिये उसका क्या हुआ उसका हिसाब मांगेंगे रुपिय कहां जा रहे हैं उसके पुछताज करेंगे और यह हमारे डॉक्टर जितेंद्र सिंग की टीम लगातार कर रही है और उसके कारण यहां परेशानी हो रही है कि मोदी हिसाब मांग रहा है और इसलिए आधकल फैसन हो गई है अपने काम का हिसाब नहीं देना लेकिन हिसाब मांगे तो और यह अगरोपों को लगाना शुरू कर देना हसाम सरकार को हिसाब देना ही पड़ेगा नौर्दिश की सभी सरकारों को हिसाब देना पड़ेगा यह जनता का पैसा है यह जनता के काम आना चाहिए रुप्या इदर उदर नहीं होना चाहिए और इसलिए मैं इन लोगों को बुरा लगता हूं मैं अच्छा लगूं बुरा लगूं इसके लिए मैं अपना समय बरबाद नहीं करता हूं मेरा देश अच्छा बने इसके लिए मैं समय खपाता हूं इसके लिए काम कर रहा हूं और इसे लिए भाई ये भेनों हमारे देश का भविश्य बदलना है तो मेरे पास थ्री पॉइंट प्रोग्रेम है तीन सुत्री कारकम है पहला डेवलप्मेंट दूसरा डेवलप्मेंट तीसरा डेवलप्मेंट सारी समस्यों का समाधान विकास में ही है पिछले दिनों आपने देखा होगा दिल्ली में पुलिस की भरती हुई अंनुग zrobić की हमने आगरे रखा के नौर्थ इसके अस्के णी राज्यों के नव जवानोंको दिल्ली में पुलिस में भरती करना चाहिए आज बहुत बड़ी मास्त्रा मेंहांसे नव जवानों को दिल्ली की रखवाली के लिए ले गया है एक बार जो बात कहीं उसको लागू करने के लिए जी जान से लगे रहते हैं पूरी कोशिस करते हैं अगर विकास करना है तो इस इस इलाके को सबसे पहली जो जरुत है वो इंफास्ट्रक्चर की है चाहे रोड हो चाहे रोए रेल हो चाहे बॉटर वे हो और इसलिए हमारी सरकार ने एक्टिस्ट पॉलिसी बनाई है और इस एक्टिस्ट पॉलिसी के तहट भारत के पुर्वी लाके को विकास की यात्रा की मुख्यधारा में जोड़ना है रास्तों का नेटवर्क खड़ा करना है और पिछले बजेट आपने देखेंगे बुद्काल में कभी नत्व आवंटन किया होगा उतने रुपए आजकल नौर्थ इस में रोड और रेल के लिए लिए हम लगा रहे है आ आप विचार कीजिए देश आजाद हुआ इतने साल हो गए मैंने एक दिन हिसाब मांगा का भाई बताईए अब तो हिंदुस्तान में हर गाउं में बिजली पहुंच गई होगी तो मुझे हिसाब मिला आजादी के सत्तर साल होने आ रहे हैं अठारा हजार गाउं वैसे हैं जहां बिजली का खंभा भी नहीं लगा रहे हमने बिड़ा उठाया 15 अगस को लाल के लिए से हमने घोचना की कि मेरी सरकार को मैं जी जान से काम करने के लिए दोड़ाऊंगा जितना धन चाहिए वो दूंगा कि एक हजार दिन में अठारा हजार गाउं में बिजली पहुंचा के रहूंगा आप में से कुछी को भी इंट्रेस्ट हो तो मोबाइल फोन पर आप इसका पूरा डिटेल देख सकते हैं डेली डिटेल आता है उसकी एक अलग वेब साइट बनाई है किस गाउं में खंबा पहुँचा किस गाउं में तार पहुँचा किस गाउं में तार का कनेक्शन लग गया डे टू डे हिसाब जनता के सामने रखा जाता है और हर दिन कुछ और कुछ गाउं के में बिजली शुरू हो गई है आप कल्पना कर सकते हैं सतर साल हो गए आज़ादी के जिस गाउं में बिजली आती होगी उस दिन पहली बार उनको आज़ादी क्या होती होगी उसका ऐसाथ होता होगा भाई और मैं तो कभी मीडिया के मित्रों को भी कहता हूं कि जैसे जैसे गाउंगों में बिजली पहुंचे उस गाउं में जो उमंग और उत्सा है उसकी खबरें देश को दिखाओ उनका अननमने कैसा है लेश को दिखाओ देश के अदर होसला बुलंद होगा काम करना वालों का भी हुष्वठा वुलंद होगा कि हाँ भाई हम सही काम कर रहे हैं उस गाउं में बिजली जाती है मतलब शिक्षा में सुधार होता है जीवन विवस्था में सुधार होता है और हमारा सपना है आपके आशिरवाद चाहिए हमारा सपना है 2022 में जब भारत की आजादी के 75 साल होंगे वो 75 साल देश कैसे मनाएं क्या करें हमारा इरादा है 2022 तक सब्दूर बिजली पहुंचे इतना ही नहीं 24 सो घंटे बिजली मिलने चाहिए 24 घंटे बिलने चाहिए आज नहीं मिल रही है और ये काम हमें बिड़ा उठाया है 2022 तक ये काम करने का इरादा रखा है और मैं आपको भी सबाद दिलाता हूं आजादी के 75 साल देश की आजादी के लिए मर मिटने वालों की बाते हमें प्रिणा देगी और ये काम हम करके रहेंगे हमारा एक और सपना है वो सपना इस देश का गरीब आजादी के इतने साल हो गए कई गरीब परिवार है जिसको अपना खुद का घर नहीं है हर परिवार की एक इच्छा तो रहती है कि कम से कम खुद का घर हो क्या लोगों का इस सपना पूरा होना चेक नहीं होना चाहिए और इसलिए भाईयों भेनों हमने ठान ली है कि 2022 में जब देश आजादी के 75 साल मनाता होगा तब तक हिंदुस्तान में गरीब से गरीब व्यक्ति को भी खुद का रहने का गर हो और गर भी ऐसा जिसमें बिजली भी हो पानी भी आता हो कि सौचाले भी हो और बच्चों के लिए नद्दिक में स्कूल भी हो भाईयों भेनों विकास यही एक पास है अब जब इतने करोडों करोडों मकान मनेंगे कितने नवजवानों को रोजगार मिलेगा कितने लोगों को काम मिलेगा कितने काम के उसन मिलेंगे जब रास्ते बनेंगे रास्तों का नेटवर्क बनेगा कि सिर्व रास्ते बनते ऐसे नहीं जब बनते हैं तब इतने लोगों को काम मिलता है उनकी लिए रोजी रोटी घर के सामने आके खड़ी हो जाती है रेल का काम तेजगती से बढ़ रहा है यहां पर ब्रॉडगेज बनाना एक सबसे बड़ा काम है और जब तक ब्रॉडगेज का काम नहीं होता हिंदुस्तान के और हिस्सों से प्रक्यति के साथ जूड़ नहीं पाते हैं कि हमने इस पर बल दिया है सबसे ज़्यादा मजेट अज सरकार इस पर लगा रही है हमने तहीं किया था हम गरीब से गरीब रखते का बैंक का खाता खोलेंगे प्रधान मंत्री जंदर योजना शुरू की लोगों को लगता है जो काम सतर साल में नहीं हुआ मोदी जी आप कैस सरगर इस देश में जिसके पाथ बैंक के खाते नहीं थे 20 करोड लोगों के बैंक खाते खोल थे 20 करोड़ लोगो आ ही है एँ आ खाथे जिब खोले हमने दा साटी गड़ीब के पाक पैसे होते दो एक बी पैसा नहीं होगा तो उसका बैंक का खाता खुल एक बार और वो आर्थिक व्यवत्ता की मुख्य धाना में आये तो सही बैंक के दर्वाजे में चाने कि उसमें हिम्मत तो आ जाएं बैंक वालों से बैठ करके आँख में आँख मिला करके बात चनी की ताकत तो आ जाएं 20 करोड लोगों के खाते खुल गए हमने कहा था एक नया पैसा नहीं होगा तो भी खाता खुलेगा लेकिन मुझे खुशी है कि जिनके पात पैसे नहीं हैं मानते हैं वो भी सोचते देख मुफत में नहीं करना है कुछ तो देना चाहिए बैंक में जमा करना चाहिए भाईयों बेहनों विर लोगों ने करीब-करीब 30,000 रुपय जमा किया 30,000 करोड रुपय नहीं यह ताकत है मारे जैस के सामवानने मानवी की इस ताकत को लेकर के हम आगे बढ़ना चाहते है। आर इसले भाईयो भैनों मेरा एक ही रादा है यह बोडो लैंड हिंदुस्तान में ओर जगापे जितना विकास हुआ है उतना विकास यहां होना चाहिक स्फ़ाइग नहीं होना चाहिए, यहां पर नौजवानों को रोजगार मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए यही काम मुझे करना है भाईयों इसी काम को करने के लिए मैं आपके आशिरवाद मांगने के लिए आया हूँ और आज यह लाखों की तादाद में मैं यह जन सागर देख रहा हूँ मैंने आसाम में दोरे बहुत दिये हैं लोग सभागे चुनाओं में भी आपने मुझे भरपूर आशिरवाद दिया है लेकिन ऐसा नजारा पहले कभी नहीं देखा ऐसा माहूल मैंने कभी नहीं देखा भायो भनो दूर सुदूर पहड़ों में जंगलों में रहने बाले आप लोग यह जो मुझे आशिरवाद दे रहे हैं न मुझे आपके लिए काम करने की ताकत मिलती है ताकत मिलती है आपके लिए दिन राद दोड़ने की मुझे प्रेनना मिलती है और इसलिए यह आशिरवाद आपके मुझे दोड़ाते हैं मुझसे काम करवाते हैं और आपकी सेवा में मुझे खपा देते हैं भाय भनो मेरी खुशी का विशय है कि हमें नए सात्यों के साथ काम करने का अवसर मिलाएं और मैं भी स्वाद दिलाता हूं कि हम मिलकर के यहां जी जितनी समझ्या है रुकी पड़ी है उन समझ्याओं के समाधान के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे फिर एक बार आपका बहुत बहुत आबारी हो बहुत बहुत धनिवाद